Hello friends, firstly a pleasant good morning to all of you. I am Ravina Shekhawat and welcome to my YouTube channel Sparking Future Sshekhawat bankers. Friends, as always मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक इम्पोर्टेंट करंट अफेयर सेशन। अगर आपको ये करंट अफेयर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारा आज का पहला क्वेश्चन, भारत ने ए एल यू ए वी का प्रोटोटाइप विकसित करने के लिए किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? इसके ऑप्शन हैं U S A, U K, Israel, France. इसका राइट आंसर है यूएसए। भारत ने ए एल यू ए वी, ये क्या है? Air launched unmanned aerial vehicles का प्रोटोटाइप विकसित करने के लिए यूएसए के साथ एमओयू हस्ताक्षर किए हैं। और ए एल यू ए वी के प्रोटोटाइप विकसित करने के लिए अमेरिकी वायुसेना अनुसंधान प्रयोगशाला, जिसको ए एफ आर एल, और भारतीय वायुसेना और डी आर डी ओ मिलकर विकसित करेंगे। रक्षा मंत्रालय, केंद्रीय रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, लखनऊ यूपी से इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी, राज्य मंत्री हैं अजय भट्ट और रक्षा सचिव हैं अजय कुमार। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौन सी प्रगति बैठक 2021 की अध्यक्षता की? इसके ऑप्शन हैं पैंतीसवीं, सैंतीसवीं, चौबीसवीं, पच्चीसवीं। इसका राइट आंसर है सैंतीसवीं। पीएम नरेंद्र मोदी ने सैंतीसवीं प्रगति बैठक 2021 की अध्यक्षता की है। Pragati proactive governance and timely implementation, इसमें आठ परियोजनाओं और एक योजना की समीक्षा भी की। चौदह राज्यों से संबंधित आठ परियोजनाओं की लागत एक लाख छब्बीस हजार करोड़ रुपए है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में ब्रिक्स ऊर्जा मंत्रियों की छठी बैठक 2021 की अध्यक्षता किसने की? इसके ऑप्शन है भूपेंद्र सिंह, अश्विनी वैष्णव, कृष्णपाल गुर्जर, धर्मेंद्र प्रधान। इसका राइट आंसर है कृष्णपाल गुर्जर। हाल ही में ब्रिक्स ऊर्जा मंत्रियों की छठी बैठक 2021 की अध्यक्षता कृष्णपाल गुर्जर ने की। ब्रिक्स ब्राजील, भारत, रूस, चीन, साउथ अफ्रीका जैसे देश आते हैं और 2021 की चेयरमैनशिप थी भारत के पास। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, यूएनईपी के अनुसार टॉक्सिक लेड पेट्रोल का खात्मा हो चुका है, इस पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का सबसे अंतिम देश कौन सा है? इसके ऑप्शन हैं भारत, कनाडा, यूएसए, अल्जीरिया। इसका राइट आंसर है Algeria. UNEP United Nation Environmental Programme के अनुसार टॉक्सिक लेड प्रोग्राम का भी खात्मा हो चुका है और टॉक्सिक लेड पेट्रोल पर खात प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का अंतिम देश अल्जीरिया है। जो यूएसए, यूके, कनाडा आदि 1980 के दशक में ईंधन पर प्रतिबंध लगा दिया था। भारत ने उन्नीस सौ चौरानवे से फेज डाउन शुरू हुआ था और 2000 तक पूरी हुई। यूएनईपी कार्यकारी निदेशक है इंगर एंडरसन, हेडक्वार्टर है नैरोबी, केन्या में। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में ग्यारहवीं यूके इंडिया ईएफडी में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? इसके ऑप्शन है निर्मला सीतारमण, अनुराग ठाकुर, अश्विनी वैष्णव, एस जयशंकर। इसका राइट आंसर है निर्मला सीतारमण। हमारे केंद्रीय जो वित्त मंत्री हैं इन्होंने निर्मला सीतारमण, इन्होंने ग्यारहवीं यूके इंडिया एफईडी में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। हरित विकास, सार्वजनिक वित्त पोषण, जीजीईएफ पर निवेश करने के उद्देश्यों पर बात की गई। यूके की राजधानी लंदन है। प्राइम मिनिस्टर है बोरिस जॉनसन, मुद्रा है पाउंड स्टार्लिंग। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, ब्रिक्स के एनडीबी के पहले बैच के नए सदस्यों के रूप में कौन से देश कौन सा देश शामिल हुआ? इसके ऑप्शन हैं यूएई, बांग्लादेश, उरुग्वे, ए, बी और सी। इसका राइट आंसर है ए, बी और सी। जो ब्रिक्स के एनडीबी के पहले बैच में जो नए सदस्य देश हैं वो तीनों यूएई, बांग्लादेश और उरुग्वे शामिल हुए हैं। एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक को पहले ब्रिक्स डेवलपमेंट बैंक के नाम से जाना जाता था। जो एनडीबी के जो ब्रिक्स देशों ने इसको, इसको स्थापित किया था। हेडक्वार्टर है शंघाई चीन में और उसके प्रेसिडेंट है मार्कोस ट्रोएजो और 2015 में इसकी स्थापना हुई। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, एग्जिम बैंक ने कौन से देश को 40 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया? इसके ऑप्शन है मालदीव, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल। इसका राइट आंसर है मालदीव। एग्जिम बैंक ने मालदीव को 40 मिलियन अमेरिकी डॉलर का अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया है। एग्जिम बैंक की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में। इसके अलावा फेडरल बैंक ने वीजा के सहयोग से क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, ए ए एन एस पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? इसके ऑप्शन है आशीष सिंघल, रजनीश कुमार आर, बंसल कुमार मिश्रा, विभा प्रलबकर। इसका राइट आंसर है बसंत कुमार बंसल कुमार मिश्रा। बंसल कुमार मिश्रा को ए ए एन एस पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में एसवीसी बैंक में एमडी किसे नियुक्त किया गया है? इसके ऑप्शंस हैं बंसल कुमार, सतीश रेड्डी, पंकज कुमार, आशीष सिंघल। इसका राइट आंसर है आशीष सिंघल। आशीष सिंघल को एसवीसी बैंक का एमडी नियुक्त किया गया है। इन्होंने अजीत वेणुगोपालन की जगह ली है। एसवीसी के अध्यक्ष हैं दुर्गेश और स्थापना है 1906 में हुई, हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस 2021 कब मनाया गया? इसके ऑप्शन हैं 2 सितंबर, 3 सितंबर, 4 सितंबर, 5 सितंबर। इसका राइट आंसर है 5 सितंबर। 5 सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस 2021 मनाया गया। यह डॉक्टर डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस पर राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। यह देश के पहले उपराष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति थे। उन्नीस सौ चौवन में इस महान शिक्षाविद को भारत रत्न से सम्मानित किया गया। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये करंट अफेयर सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कमेंट्स करें एंड बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.